हेलो, कैसे हैं, कैसे हैं बच्चों? नमस्ते, स्वागत है आपका आज की इस कक्षा में। एक बार मुझे ज़रा बता दें, आप ठीक से देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं मुझको? स्वागत है आपका। आज का जो सेशन है इसमें हम लेंगे the concepts of biologicalclassification, और आज जो चैप्टर हम ले रहे हैं वो है biologicalclassification, इलेवेंथ क्लास का चैप्टर है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। हाँ, नमस्ते नमस्ते। एक बार बता दें आप कि ठीक से देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं? ऑल क्लियर लिख दें जरा। आरुष स्वागत है। ऑल क्लियर तो शुरू करें, टाइम वेस्ट नहीं करें। और कौन-कौन लोग आ गए हैं जरा। चलिए हम कोशिश करेंगे कि इसको एक या दो लेक्चर में निपटा दें और फिर इसके बाद अपन इसका एग्जाम्पल ले लें। मैं चाहता हूं कि अब जो ये जो सीरीज है हमारी, वीक में हम तीन क्लास लें, अ, दो लेक्चर्स में हम जो है थ्योरी को ले लें और एक लेक्चर में हम इसका फिर, हाँ नमस्ते, गुड आफ्टरनून, और फिर उसके बाद सीधा हम जो है इसकी परख ले लें। ठीक है, तो आज हम बात करेंगे biologicalclassification की। देखिए <clears throat> सबसे पहली बात तो इसमें हम चर्चा करते हैं fivekingdom system of classification की। आर एच विटकर साहब ने fivekingdom system of classification दिया था, और जो विटकर का fivekingdom system of classification है यह नेचुरल सिस्टम ऑफ classification में आता है। आपको पता है तीन तरह के सिस्टम ऑफ classification चलते हैं, practical system of classification, artificial system of classification and natural system of classification. तो जो विटकर का classification है ये नेचुरल सिस्टम ऑफ classification में आता है। आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ classification जो होता है वो एक या दो ही करेक्टर के बेस पर होता है, है ना, उसमें एक या दो ही करेक्टर्स को कंसिडर किया जाता है। लेकिन जो नेचुरल सिस्टम ऑफ classification है उसमें बहुत सारे करेक्टर्स को कंसिडर किया जाता है। उसमें मॉर्फोलॉजी को, एनाटॉमी को, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स को, है ना, बहुत सारी चीज़ों को, अल्ट्रा स्ट्रक्चर को, एम्ब्रियोलॉजी को, इन सब चीज़ों को कंसिडर किया जाता है नेचुरल सिस्टम ऑफ Classification में। और नेचुरल सिस्टम ऑफ Classification बहुत सारे नाम हैं, एंगलर प्रंटल है, बेंथम हुकर है, लेकिन जो हमारे सिलेबस में वो है विटेकर का fivekingdom system of Classification। तो ये जो fivekingdom of system of Classification है बिल्कुल नया है, जो पुराने क्लासिफिकेशंस थे उनसे अलग है, तो इसका क्राइटेरिया हमको याद होना चाहिए। ये जो Classification था basically cell type, cell wall का character, body organisation, mode of nutrition और रिप्रोडक्शन, इन करेक्टर्स पर आधारित था fivekingdom system of Classification, <coughs> जिसमें उन्होंने पूरे बायोलॉजिकल वर्ल्ड को पांच किंगडम्स में बांटा, Monera, Protista, Fungi, प्लांटी और एनिमेलिया। ये जो Classification है इसमें खास बात यह है कि उन्होंने कुछ नए कैरेक्टर्स को इन्वॉल्व किया जिसके, जिनको पहले इसके पहले इन्वॉल्व नहीं किया गया था। जैसे सेल टाइप, तो सेल टाइप प्रोकैरियोटिक सेल है कि यूकैरियोटिक सेल है, और जब उन्होंने प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक सेल को कंसिडर किया तो उन्होंने जो है एक नया किंगडम क्रिएट किया साहब, Monera, ठीक है। और आप जानते हैं, मैं मोटा-मोटा आपको आइडिया देता हूं कि Monera जो होता है उसमें कौन आते हैं, तो उसमें आते हैं ऑल प्रोकैरियोट्स, जबकि जितने भी यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स हैं उन सबको उन्होंने रखा Protista में। जितने भी यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स हैं तो उन सबको रखा उन्होंने किसमें, तो उसको रखा उन्होंने जो है Protista में। तो Protista में आते हैं यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स और बाकी जो रिमेनिंग यूकैरियोट्स हैं मल्टीसेलुलर यूकैरियोट्स वो सब आते हैं Fungi, प्लांटी और एनिमिलिया में। ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि fivekingdom system of Classification में कितने किंगडम ऐसे हैं जो यूकैरियोट्स के हैं, तो चार किंगडम हैं जो यूकैरियोट्स के हैं, Protista, Fungi, प्लांटी और एनिमिलिया, ठीक है। तो आइए जरा इन कैरेक्टर्स को थोड़ा सा जल्दी से हम ले लेते हैं। जैसे हम बात करते हैं सेल टाइप की, तो सेल टाइप की जब हम बात करें तो आप देख सकते हैं कि Monera में प्रोकैरियोटिक सेल होगी, बाकी जो Protista, Fungi, प्लांटी, एनिमिलिया इसमें यूकैरियोटिक सेल होगी। सेल वॉल, पहले तो मैं बता दूं आपको सेल वॉल का पाया जाना, ये आपको एनिमिलिया को छोड़ करके सब में मिलेगा। Monera में सेल वॉल मिलती है, Protista में सेल वॉल मिलती है, Fungi में सेल वॉल मिलती है, प्लांटी में सेल वॉल मिलती है, लेकिन एनिमिलिया में सेल वॉल नहीं होती। हाँ, सेल वॉल का जो कंपोजिशन होता है वो अलग-अलग होता है। जैसे Monera की बात करें तो Monera में जो सेल वॉल होती है वह किसकी बनती है, तो वो आप जानते हैं नाम एंड नाग, ठीक है, पॉलीसेकेराइड प्लस अमीनो एसिड, नाम एंड नाग, N acetyl muramic acid, N acetyl जो है ग्लूकोसामाइन। Protista में प्रेजेंट भी होती है, कुछ में एब्सेंट भी होती है। जैसे मैं आपको बताऊं Protista में किसमें सेल वॉल एब्सेंट होती है, Protista में, अ, पांच ग्रुप आते हैं, Chrysophyta, Dinoflagellate, Euglenoids, Slimemolds and Protozoa. तो इसमें आप स्लाइम मोल्ड में चले जाइए, सेल वॉल एब्सेंट होगी। फिर, अ, प्रोटोजोन्स में चले जाइए, स्लाइम मोल्ड जो है स्लाइम मोल्ड और प्रोटोजोन्स, इन दोनों में सेल वॉल एब्सेंट होगी। Chrysophyta, Dinoflagellates, इनमें स्लाइम मोल्ड, इनमें सेल वॉल पाई जाती है। Euglenoids में कुछ में सेल वॉल होती है, कुछ में सेल वॉल नहीं होती है साहब, ठीक है।
फिर Fungi में चले जाइए, सेल वॉल होती है। सेल वॉल किसकी बनती है? फंगल सेल वॉल आप जानते हैं काइटिन की बनती है सब, ठीक है। प्लांटी में सेल वॉल होती है, किसकी बनती है सब? सेलुलोज की बनती है। और एनिमिलिया में सेल वॉल एब्सेंट होती है। फिर आता है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, तो प्रोकैरियोटिक सेल होगी तो उसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होगी, तो nuclear membrane is absent in the Monera, जबकि Protista, Fungi, प्लांटी, एनिमिलिया इन सब में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन की मैं बात करूं तो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन Monera में सेलुलर है, इनमें भी सेलुलर है, Protista में सेलुलर है, यूनिसेलुलर यूकैरियोट्स हैं। Fungi में हम बात करते हैं तो मल्टी सेलुलर है, loose tissue, tissue and organ मिलेगा आपको प्लांटी में, एंड टिश्यू ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम आपको मिलेगा एनिमिलिया में। और जब मैं मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करता हूँ तो देखिए पहली बात तो Monera में सबसे ज़्यादा न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी है। चार तरह की न्यूट्रिशनल कैटेगरी होती है, photo autotroph, photo heterotroph, chemo autotroph, chemo heterotroph. चारों तरह की न्यूट्रिशनल कैटेगरी जो है वो आपको मिलती हैं Monera में। जबकि अगर मैं Protista की बात करूं तो वहां आपको फोटो ऑटोट्रॉप मिलेंगे और कीमो हेटरोट्रॉप मिलेंगे, दो तरह के मिलेंगे, फोटो ऑटोट्रॉप एंड कीमो हेटरोट्रॉप। अगर मैं Fungi की बात करूं तो Fungi टोटली कीमो हेटरोट्रॉप होती है एनिमल्स की तरह। प्लांटी की बात करें तो plants are photo autotroph and Animalia की बात करें तो animals are chemoheterotroph. Mode of nutrition जो होता है हेट्रोट्रॉपिक, जैसे लिखा हुआ है होलोजोइक, सेप्रोफिटिक, और हेट्रोट्रॉपिक जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है कीमो हेट्रोट्रॉपिक, वो दोनों तरह का हो सकता है, वो सेप्रोफिटिक हो सकता है, वो पैरासिटिक हो सकता है साहब, ठीक है। और एक होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन हो सकता है। तो ये इस प्रकार से fivekingdom system of classification है। इसमें हम एक एक करके बात करते हैं Monera, Protista, Fungi, plant, Fungi की। इस चैप्टर में ये आते हैं। उसके अलावा इसमें आते हैं Virus, वायरोइड, Prions, तो उनकी भी थोड़ी थोड़ी चर्चा हम यहाँ करेंगे, ठीक है। आज तो बिल्कुल बहुत ही, वो जो पहले आ रहे थे रेगुलर वो भी नहीं आए, क्या चक्कर है भाई। चलिए अपन अपना काम करते हैं और फिर लोग रिकॉर्डिंग देख लेंगे, ठीक है ना, कोई बात नहीं, रिकॉर्डिंग देख लेंगे। जो करते हैं आज अपन इसको Monera और Protista अपन देख लेते हैं, Monera, Protista, और उसके बाद Fungi वो अपन कल ले लेंगे, फिर देखते हैं फिर जो भी रिस्पॉन्स होगा उस हिसाब से। चलिए में प्रोकैरियोट जो सेलुलर हैं, जिनमें नॉन सेलुलोसिक सेल वॉल होती है, विदाउट न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होते हैं, ऑटोट्रॉपिक, हेटरोट्रॉपिक दोनों ही तरह के मोड ऑफ न्यूट्रिशन आपको देखने को मिलते हैं। Monera कहते हैं अपने भेजे में आना चाहिए सब तीन। Monera में कौन आते हैं? Archaebacteria, Eubacteria और माइकोप्लाज्मा, ये तीन आते हैं Monera में, Archaebacteria, Eubacteria और माइकोप्लाज्मा। Archaebacteria में कौन आते हैं? तो Archaebacteria में आते हैं हेलोफिल्स, थर्मोएसिडोफिल्स और मिथेनोजेंस। Eubacteria में आते हैं कौन? तो Eubacteria में आते हैं ट्रू बैक्टीरिया एंड साइनोबैक्टीरिया। अरे साइनोबैक्टीरिया को थोड़ा सा अलग कर देते हैं अपन, लेकिन आते वो Eubacteria में ही है, और माइकोप्लाज्मा, ठीक है। तो Archaebacteria की जब हम बात करते हैं तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है मिथेनोजेंस। मिथेनोजेंस की जब हम बात करते हैं तो ये मीथेन प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया है।
इनके एग्जाम्पल आपको याद होना चाहिए, मिथेनोमोनास, मिथेनोकोकस, है ना, रूमनोकोकस, ये सारे के सारे जो मीथेन प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया है जो बायोगैस प्लांट में भी पाए जाते हैं, काउडंग में पाए जाते हैं, तो ये सारे के सारे जो है Archaebacteria में आते हैं साहब, ठीक है। हेलोफिल्स हो गए, थर्मोसिडोफिल्स हो गए। देखो Archaebacteria के पहली बात तो मैं अगर मैं Monera की बात करूँ तो Monera हमने कहा प्रोकैरियोट। एक तो आपको पूरा प्रोकैरियोटिक सेल के बारे में पता होना चाहिए। प्रोकैरियोटिक सेल आप जानते हैं सेल वॉल होती है, सेल वॉल के अंदर जो है बाहर जो है ग्लाइकोकैलिक्स होता है, उसके नीचे प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो लिपिड प्रोटीन की होती है, लेकिन उसमें भी हाईली ब्रांच लिपिड होते हैं। सेल वॉल जो है नाम एंड नाक से बनती है साहब, N acetyl muramic acid, N acetyl glucosamine, ठीक है, जो डिफरेंट होती है Fungi या प्लांटी की सेल वॉल से। तीसरी बात, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो होती है उसके कुछ मॉडिफिकेशंस होते हैं जिसमें मीजोसोम्स आ जाते हैं, क्रोमेटोफोर्स आ जाते हैं, और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती नहीं है, मेन जेनेटिक मटेरियल होता है, एक एक्स्ट्रा जेनेटिक मटेरियल होता है जिसको हम कहते हैं प्लाज्मिड, एक्स्ट्रा जीनोमिक डीएनए भी जिसको हम कहा जा, कहा जाता है, ठीक है। ये सारी चीज़। रही बात बैक्टीरिया की, जब हम बात करते हैं तो बैक्टीरिया कई शेप साइज में पाया जाता है। अगर वो स्फेरिकल शेप हो तो उसको कोकस कहा जाता है और प्लूरल में कोकाई कहा जाता है। अगर वह रोड शेप हो तो उसको बेसिलस कहा जाता है और प्लूरल में बेसिलाई कहा जाता है। अगर वह इस तरह का स्पाइरलम शेप हो तो उसको स्पाइरलम कहा जाता है, प्लूरल में स्पाइरेला कहा जाता है, और कोमा शेप हो तो उसको कहा जाता है विब्रियो, ठीक है। रही बात, जैसे मैंने कहा जो प्रोकैरियोट के करेक्टर हैं वो सारे के सारे इसमें मिलते हैं। Archaebacteria की मैं बात करूं तो Archaebacteria जो है ये मोस्ट प्रिमिटिव organism है, first born on earth, considered as the oldest living fossils इनको भी कहा जाता है। ऑब्लिगेट एनारोब होते हैं, सारे के सारे जो Archaebacteria होते हैं वो ऑब्लिगेट एनारोब होते हैं। और सबसे खास बात यह है कि ये हार्श एनवायरनमेंट में पाए जाते हैं, जहां कोई दूसरे organism नहीं मिलते वहां पर आपको Archaebacteria मिलेंगे। ये हॉट वाटर स्प्रिंग्स में आपको मिल जाएंगे, ये हाईली सलाइन कंडीशन में आपको मिल जाएंगे, ये आपको थर्मल स्प्रिंग्स में मिल जाएंगे। तो ऐसी कंडीशंस जहां पर आम organism नहीं पाए जाते तो वहां पर जो है आपको मिलेंगे Archaebacteria, ठीक है। फिर Eubacteria तो वही प्रोकैरियोट के सारे के सारे जो करेक्टर मैंने बताए थे वो Eubacteria के करेक्टर हो गए। और उसके बाद आते हैं साहब मिथेनोजेंस या मिथेनोमोनास। मिथेनोजेंस जो मीथेन प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया हैं वो उसमें इंक्लूड हैं। रही बात मैं अगर इनके दूसरे करेक्टर्स की बात करूं तो Eubacteria में आपको एरोबिक रेस्पिरेशन, एनारोबिक रेस्पिरेशन दोनों तरह का रेस्पिरेशन देखने को मिलता है। एरोबिक रेस्पिरेशन भी देखने को मिलेगा, एनारोबिक रेस्पिरेशन देखने को मिलेगा। कई बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो एरोबिक रेस्पिरेशन कर रहे होते हैं। ये भी प्रश्न आ जाता है कि बैक्टीरिया में एरोबिक रेस्पिरेशन कहाँ होता है, तो मीजोसोम में होता है साहब। अगर मैं न्यूट्रिशन की बात करूँ तो Monera ऐसा किंगडम है जिसमें सबसे ज़्यादा न्यूट्रिशनल डाइवर्सिटी है, इसमें सब तरह के organisms आपको देखने को मिलेंगे। फोटो ऑटोट्रॉप भी आपको मिलेंगे, फोटो हेटरोट्रॉप भी आपको मिलेंगे। फोटो ऑटोट्रॉप में कौन आता है, तो cyanobacteria photo autotroph higher plants की तरफ फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं साहब। फोटो हेटरोट्रॉप में जो नॉन ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस करने वाले बैक्टीरिया होते हैं वो आते हैं।
कीमो ऑटोट्रॉप में कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया आते हैं, जैसे नाइट्रिफिकेशन करने वाले बैक्टीरिया जो होते हैं, कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया, सल्फर बैक्टीरिया हो गए, ये सब कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया में आते हैं। और उसके अलावा जो है कीमोहिट्रोट्रॉप, तो जितने भी पैरासिटिक और सेप्रोफिटिक बैक्टीरिया है वो सारे के सारे क्या हैं, तो वो सारे के सारे कीमोहिट्रोट्रॉप हैं। जितने भी सेप्रोफिटिक पैरासिटिक बैक्टीरिया, जितनी भी बीमारियां हो रही है, ये कोलेरा वगैरह हो रही है, ट्यूबरकुलोसिस हो रहा है, ये सब पैरासिटिक बैक्टीरिया हैं और ये सब क्या है, तो ये न्यूट्रिशनली कीमोहिट्रोट्रॉप होते हैं साहब, ठीक है। तो ये तो न्यूट्रिशन की बात हो गई, रेस्पिरेशन की बात हो गई। रिप्रोडक्शन की अगर मैं बात करूं तो बैक्टीरिया में जब हम रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो पहली बात वहाँ रिप्रोडक्शन शब्द का इस्तेमाल सामान्यतः बैक्टीरिया में नहीं किया जाता है। रिप्रोडक्शन के बजाय बैक्टीरिया में जो शब्द इस्तेमाल किया जाता है वो किया जाता है जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। क्या शब्द इस्तेमाल किया जाता है? जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन, ठीक है। एक तो इनमें होता है साहब बाइनरी फिजन सबसे कॉमन, और ये एक फंडामेंटल बात है, याद रखिए। फंडा क्या है? फंडा ये है बच्चों, जो भी यूनिसेलुलर organism होंगे उन्हीं में आपको बाइनरी फिजन देखने को मिलेगा। और बाइनरी फिजन के दौरान क्या होता है, इनका जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो डुप्लीकेट होता है और फिर सेल जो है डिवाइड हो जाती है और इस तरीके से इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है। ये आप देख सकते हैं, ये डिवाइडिंग बैक्टीरियम है। तो यहाँ पे जो जेनेटिक मटेरियल था ये जेनेटिक मटेरियल डुप्लीकेट हुआ और डुप्लीकेट होकर के डिस्ट्रीब्यूट हो गया और फिर ये डिवाइड हो जाती है। तो इक्वल साइज की सेल प्रोड्यूस होती है और इसको हम कहते हैं बाइनरी फिजन, जो सबसे कॉमन मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है। उसके अलावा एक जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन का तरीका जो है यहाँ पर देखने को मिलता है। एक तो बाइनरी फिजन हो ही गया, एक एंडोस्पोर फॉर्मेशन जो एक प्रकार से एडवर्स कंडीशन को ओवरकम करने का तरीका होता है। जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन की जब हम बात करते हैं तो इसमें तीन मेथड्स हैं, transformation, transduction and conjugation. Transformation तो याद कीजिए जो फ्रेडरिक ग्रिफिथ साहब ने एक्सपेरिमेंट किया था, एक हीट किल्ड बैक्टीरिया किसी नॉर्मल बैक्टीरिया में जेनेटिक परिवर्तन ला दे तो that is called as transformation. तो by heat killed bacteria that is transformation. Transduction by the bacteriophage, bacteriophage आप जानते हैं Virus होता है जो बैक्टीरिया को किल करता है। जब बैक्टीरियोफाज Virus बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है तो वो अपना जेनेटिक मटेरियल बैक्टीरिया में डाल देता है और उसको डुप्लीकेट कर रहा होता है, तो उसके साथ साथ वो बैक्टीरिया का जेनेटिक मटेरियल भी डुप्लीकेट कर रहा होता है। फिर जब वो बैक्टीरियोफाज किसी दूसरे बैक्टीरिया पर जाता है तो वो जेनेटिक मटेरियल को ट्रांसफर कर रहा होता है। तो दैट इज द ट्रांसडक्शन. और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद कीजिए, मेसेल्सन स्टाल नहीं सॉरी, जिन्होंने ये प्रूव किया था कि DNA is genetic material, Hershey Chase, Hershey Chase, तो हर्षी चेज का जो प्रयोग है उसमें उन्होंने इसी का इस्तेमाल किया था, ट्रांसडक्शन का ही इस्तेमाल किया था। और एक होता है कंजुगेशन, जहां दो बैक्टीरिया आपस में आते हैं, एक दूसरे के नज़दीक आते हैं और एक कंजुगेशन ट्यूब बनती है और उसके द्वारा अपना जेनेटिक मटेरियल दूसरे बैक्टीरिया में ट्रांसफर कर देते हैं, and that is called as conjugation. तो ये जो है बैक्टीरिया में जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन के तरीके हैं, ठीक है। फिर आता है blue green algae. Blue green algae जो है, मज़ेदार बात क्या है कि पहले इसको टू किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन में कहाँ रखा हुआ था, तो ब्लू ग्रीन अलगी को टू किंगडम सिस्टम क्लासिफिकेशन में प्लांटी में रखा हुआ था। साइनोफाइसी या मिक्सोफाइसी के नाम से ये एक एल्गी की क्लास हुआ करती थी।
ठीक है ना। लेकिन जैसे मैंने कहा कि fivekingdom system of classification में क्राइटेरिया ही बदल दिया, उन्होंने प्रोकैरियोट्स के लिए अलग किंगडम क्रिएट कर दिया, तो फिर ब्लू ग्रीन एल्गी को उठा करके fivekingdom सिस्टम क्लासिफिकेशन में प्लांटी से निकाल करके रख दिया किसमें, तो रख दिया साहब एक नए किंगडम में, that is Monera. Blue green algae बहुत कॉमन है, फ्रेश वाटर में भी पाई जाती है, उसके अलावा कुछ टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स में भी पाई जाती है। न्यूट्रिशनली दे आर फोटोऑटोट्रॉप्स। इनके जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स होते हैं वो हायर प्लांट्स की तरह ही होते हैं, chlorophyll A, carotene, phycocyanin and phycoerythrin, ये बहुत खास पिगमेंट हैं, फाइकोसाइनिन, फाइकोरिथ्रिन। और मैं बता दूं बच्चों आपको फाइकोसाइनिन, फाइकोरिथ्रिन या तो ब्लू ग्रीन एल्गी में मिलते हैं या फिर रेड एल्गी में मिलते हैं। एक और मज़ेदार बात है जो ब्लू ग्रीन एल्गी और रेड एल्गी में सिमिलर है, और वो ये है कि इन दोनों में, दोनों की लाइफ में कोई मोटाइल स्टेज नहीं पाई जाती है। ब्लू ग्रीन एल्गी और रेड एल्गी, इनमें कोई फ्लेजेला व्लेजेला नहीं होते, इनकी लाइफ में कोई मोटाइल स्टेज नहीं पाई जाती साहब, ठीक है। रही बात एग्जाम्पल ब्लू ग्रीन एल्गी के, याद रखिए आप, एनाबियना, नोस्टोक, <clears throat> ओसिलेटोरिया, ये सारे के सारे। और मैं बता दूं आपको, सीधा सीधा प्रश्न आता है, एनसीईआरटी में तो तीन चार लाइनें लिखी हुई है साहब, सीधा सीधा प्रश्न आता है, ये जो ब्लू ग्रीन एल्गी हैं ये नाइट्रोजन फिक्सेशन भी करती हैं साहब, एनाबियना, नोस्टोक, ओसिलेटोरिया। एनाबियना जो होता है दो जगह मिलेगा आपको, एक तो leaf of fern azolla, azolla fern की लीफ में होती है एनाबियना। उसके अलावा coralloid roots of Cycas, Cycas के कोरलोइड रूट में आपको मिलेगी एनाबियना, और लीफ ऑफ फर्न अजोला, और ये नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम कर रहे होते हैं। और खास बात है कि बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन जो ब्लू ग्रीन एल्गी करती हैं वो फ्री लिविंग स्टेट और सिम्बायोटिक स्टेट दोनों ही स्टेट में वो बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन कर रहे होते हैं साहब, ठीक है। रही बात ब्लू ग्रीन एल्गी में, एक होता है हिट्रोसिस्ट, यहां से प्रश्न पूछा जाता है, ये आप देख सकते हैं डायग्राम में, heterocyst. What is the heterocyst? The nitrogen fixing cell of the blue green algae. याद रखिए ये जो ब्लू ग्रीन एल्गी का फिलामेंट है इसमें हर सेल नाइट्रोजन फिक्सेशन नहीं करती, जो सेल बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन करती है उसको कहा जाता है हिट्रोसिस्ट। और हिट्रोसिस्ट की खास बात यह होती है कि हिट्रोसिस्ट थिक वॉल्ड होती है, नॉन फोटोसिंथेटिक होती है। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन निकलता है फोटोसिंथेसिस से, और आप जानते हैं ब्लू ग्रीन एल्गी का जो फोटोसिंथेसिस होता है वो कैसा होता है, तो वो ऑक्सीजनिक फोटोसिंथेसिस होता है, और इसलिए ये नॉन ऑक्सीजनिक, अ, ये जो है फोटोसिंथेसिस करना बंद कर देती है ताकि एंजाइम नाइट्रोजन प्रभावित ना हो, नाइट्रोजन फिक्सेशन प्रभावित ना हो। तो थिक वॉल्ड होती है, उसके अलावा नॉन फोटोसिंथेटिक होती है, और ये नाइट्रोजन फिक्सिंग सेल होती है। डायरेक्ट प्रश्न आता है हेटेरोसिस्ट जो है वो किसमें देखने को मिलती है, तो वो आपको देखने को मिलेगी साहब साइनोबैक्टीरिया में, ब्लू ग्रीन एल्गी में, ठीक है। रही बात ब्लू ग्रीन एल्गी में रिप्रोडक्शन, वही बाइनरी फिजन यूनिसेलुलर है, स्पाइरुलिना बहुत लोकप्रिय उदाहरण है साहब, और स्पाइरुलिना जो होता है उसको सिंगल सेल प्रोटीन की तरह भी इस्तेमाल किया जाता है। उसके अलावा अकिनेट्स होते हैं, ये एक तरीके से थिक वॉल्ड इनके अराउंड बन जाती है और अनफेवरेबल कंडीशन को ओवरकम करने में ये हेल्प कर रहे होते हैं साहब, ठीक है। अगर मैं ब्लू ग्रीन एल्गी का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस बताऊं तो बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन कर रही होती है, इसलिए बायो फर्टिलाइजर के रूप में इनका इस्तेमाल होता है, मैन्यूर के रूप में इस्तेमाल होता है। Source of single cell protein spirulina जैसे मैंने आपको बताया। उसके अलावा ये स्टेराइल जो अल्कलाइन सोइल होती है उसकी भी फर्टिलिटी को बढ़ा रही होती है, क्योंकि ये सोइल में अल्कलाइनिटी को कम कर रही होती है। कुछ ब्लू ग्रीन एल्गी जो होती हैं वो टॉक्सिक सबस्टांस रिलीज करती हैं जो मॉस्किटो लार्वा को किल कर देते हैं। उसके अलावा एक बहुत कॉमन इनके द्वारा जो है वो होता है अल्गल ब्लूम। ये आप जानते हैं वाटर पोल्यूशन में हम पढ़ते हैं अल्गल ब्लूम, तो अल्गल ब्लूम में एक्सेसिव ग्रोथ ऑफ एल्गी हो जाता है और उसमें ब्लू ग्रीन एल्गी एक बहुत कॉमन एल्गी है जो अल्गल ब्लूम का हिस्सा होती है। और उसके अलावा Monera में आता है साहब माइकोप्लाज्मा, जिसको पीपीएलओ भी कहा जाता है, प्लूरोप्न्यूमोनिक लाइक organism. इसको डिस्कवर किया था नोकॉर्ड एंड रॉक्स ने from the pleural fluid of cattle suffering from pleuropneumonia disease, और जिससे माइकोप्लाज्मा की खोज हुई। माइकोप्लाज्मा एक तो स्मॉलेस्ट सेल है, ये भी प्रश्न आ जाता है इस लिविंग वर्ल्ड में, बायोलॉजिकल वर्ल्ड में स्मॉलेस्ट सेल कौन सी है, तो स्मॉलेस्ट सेल है साहब माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा को जोकर ऑफ बायोलॉजिकल वर्ल्ड या माइक्रो वर्ल्ड भी कहा जाता है, क्योंकि इनमें सेल वॉल नहीं पाई जाती और इसलिए ये प्लियोमॉर्फिज्म दिखाते हैं। प्लियोमॉर्फिज्म का मतलब इनका कोई स्पेसिफिक शेप नहीं होता। स्पेसिफिक शेप क्यों नहीं होता? क्योंकि इनमें सेल वॉल नहीं होती साहब, ठीक है ना। <clears throat> स्मॉलेस्ट सेल है ये, बैक्टीरियल प्रूफ फिल्टर से ये गुजर जाते हैं साहब, ठीक है। इनमें सेल मेम्ब्रेन ही पाई जाती है जो लिपिड प्रोटीन से बनी होती है। जेनेटिक मटेरियल इनका डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डीएनए है लाइक अदर प्रोकैरियोट्स। इनमें मोड ऑफ न्यूट्रिशन ऑस्मोट्रोफिक होता है, टोटली पैरासाइटिक होते हैं ये, सेप्रोफाइट या पैरासाइट होते हैं साहब ये, ठीक है। और ये एनारोब्स होते हैं, या तो पैरासाइट होंगे या सेप्रोफाइट होंगे, और ये रिप्रोड्यूस करते हैं बाई बाइनरी फिजन। तो ये तो बात हो गई साहब Monera की। कुछ डिजीजें जो माइकोप्लाज्मा से होती है, little leaf of brinjal, bunchy top of banana, witches broom of groundnut and potato, aster yellow of sunflower, ये ध्यान रख सकते हैं आप थोड़ा सा। तो ये बात हो गई Monera की। और Monera के बाद बात करते हैं साहब हम किंगडम Protista की। देखो किंगडम Protista की जब हम बात करते हैं तो मैंने आपको बताया है कि पांच हैं किंगडम Protista में, पांच क्लासेज हैं, Chrysophyta, Dinoflagellates, Euglenoids, Slimemolds and Protozoans, ठीक है।
आप और कुछ ध्यान रखें ना रखें, इस टेबल में ये जो करेक्टर मैंने यहाँ लिखे हुए हैं, अगर आप इन करेक्टर्स को भी ध्यान रख पाते हैं तो आपके लिए बहुत है। Exam में इसके बाहर कुछ नहीं जाता। सबसे पहले तो आप क्या करें कि अगर आपको कोई भी चीज़ ध्यान रखनी है, कोई भी क्लास ध्यान रखनी है, तो उस क्लास को जो रिप्रेजेंट करने वाला उसका इंडिविजुअल है, उसका जो एग्जाम्पल है, उस एग्जाम्पल को ज़रूर याद रखें। और थोड़ा सा आप एग्जाम्पल्स को लिख लिख करके याद करें। कभी कभी बच्चे कहते हैं साहब एग्जाम्पल से याद नहीं होते। अरे कैसे याद नहीं होते यार, थोड़ा लिख लिख करके याद कीजिए। तो मैं सीधा एग्जाम्पल से ही आपको शुरू करता हूँ। Dinoflagellates की जब मैं बात करता हूँ तो एग्जाम्पल इसमें आ जाते हैं गोनवाइनोलिक्स जिम्नोडीनियम, है ना, गोनवाइनोलिक्स जिम्नोडीनियम, गोनवाइनोलिक्स जिसको रेड टाइड भी कहा जाता है सर। Chrysophyta की मैं बात करूं तो Chrysophyta में आ जाते हैं डाइटम्स एंड डेस्मिट्स। Euglenoids में हम बात करें तो Euglenoids के एग्जाम्पल हैं यूग्लिना। Slimemolds की अगर हम बात करें तो फाइसेरम, एक ही एग्जाम्पल दिया है। और प्रोटोजोन्स की अगर हम बात करें तो Entamoeba, amoeba, Trypanosoma, Plasmodium, Paramecium. ये तो हो गए एग्जाम्पल। अब देखो जो मेन करेक्टर हैं जिनके आधार पर, पहली बात तो जैसे ही बच्चों हम किंगडम Protista कहते हैं तो किंगडम Protista कहते ही हमारे दिमाग में क्या आना चाहिए? तो किंगडम Protista कहते ही हमारे दिमाग में आना चाहिए साहब ऑल द यूनिसेलुलर यूकेरियोट्स। जितने भी यूनिसेलुलर यूकेरियोट्स हैं उनको किंगडम Protista में रखा हुआ है। और ऐसा भी हम कहते हैं कि किंगडम Protista जो है इसकी बाउंड्रीज सारे किंगडम से मिलती है। किंगडम Protista के जो करेक्टर हैं वो कहीं ना कहीं आपको Monera में मिल जाएंगे, Fungi में मिल जाएंगे, प्लांटी में मिल जाएंगे, एनिमिलिया में मिल जाएंगे, ठीक है ना। और एक्चुअल में किंगडम Protista को बनाया ही इस तरीके से गया है, कुछ प्लांटी से निकाल करके यहाँ रख दिए, कुछ एनिमिलिया से निकाल करके यहाँ रख दिए, तो क्रिएट हो गया साहब किंगडम Protista. कैसे किंगडम Protista की बाउंड्रीज दूसरों के साथ शेयर होती है वो जल्दी से मैं आपको बताता हूं। जैसे हम बात करें फ्लैजिला की, फ्लैजिला का पाया जाना, तो पहली बात तो किंगडम Protista में फ्लैजिला पाया भी जाता है और नहीं भी पाया जाता। Dinoflagellates में फ्लैजिला पाया जाता है, Euglenoids में फ्लैजिला पाया जाता है, लेकिन क्राइसोफाइट्स में फ्लैजिला नहीं पाया जाता, Slimemolds में फ्लैजिला नहीं पाया जाता, प्रोटोजोन्स में पाया जाता है। तो फ्लैजिला आपको मिलेगा Dinoflagellates, Euglenoids एंड प्रोटोजोन्स, लेकिन नहीं मिलेगा तो Chrysophyta एंड Slimemolds. अब प्रोकैरियोट से हम देखें तो प्रोकैरियोट्स में फ्लैजिला पाया जाता है, तो ये करेक्टर मिल गया ना प्रोकैरियोट के साथ। सेल वॉल वाला करेक्टर ले लीजिए आप, सेल वॉल Monera में भी है, सेल वॉल Fungi में भी है, सेल वॉल प्लांटी में भी है और सेल वॉल Protista में भी है। लेकिन प्रोटिस्टन्स आपको दोनों तरह के मिलेंगे, विद सेल वॉल भी, विदाउट सेल वॉल भी। अभी मैंने बताया आपको विदाउट सेल वॉल कौन होते हैं, तो slime mould and protozoans. Slime mould protozoans में सेल वॉल नहीं होती भाई साहब, ठीक है। फिर अगर मैं बात करूं न्यूट्रिशन की, तो इनमें जो न्यूट्रिशनल, अ, मोड ऑफ न्यूट्रिशन है वो आपको प्लांटी और एनिमल दोनों तरह का मिलेगा। Dinoflagellates, क्राइसोफाइट्स, Euglenoids, इनमें प्लांटी की तरह फोटो ऑटोट्रॉप फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं साहब। लेकिन अगर आप स्लाइम मोल्ड में चले जाएं, प्रोटोजोन्स में चले जाएं, तो टोटल एनिमल Fungi की तरह कीमोहेटरोट्रॉप्स होते हैं। ठीक है, तो न्यूट्रिशन की भी बाउंड्री यहां से मिल रही है साहब। तो इसलिए ये जो Protista है, इस Protista की जो बाउंड्रीज हैं वो सभी के साथ शेयर हो रही होती है साहब। ठीक है, Protista में अगर हम एक एक करके लें तो सबसे पहले डाइनोफ्लेजिलेट, नाम ही डाइनोफ्लेजिलेट से क्यों है, डायनो यानी दो और फ्लेजिला, तो दो फ्लेजिला पाए जाते हैं, एक लॉन्जिट्यूडनल एक वर्टिकल, है ना। और फ्लेजिला जो होता है यूकैरियोटिक फ्लेजिला, जिसमें टिपिकल नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट होता है। आप जानते हैं नाइन प्लस टू का मतलब समझते होंगे ना, माइक्रोट्यूबुल्स का जो अरेंजमेंट होता है वो नाइन प्लस टू का अरेंजमेंट होता है। प्रोकैरियोट में फ्लेजिला होता है, लेकिन प्रोकैरियोट में फ्लेजिला में माइक्रोट्यूबुल्स नहीं पाए जाते। आपको पता है ना, माइक्रोट्यूबुल्स नहीं होते प्रोकैरियोट्स में, साइटोस्केलेटन नहीं होता प्रोकैरियोटिक सेल में, और इसलिए वहां पर माइक्रोट्यूबुल्स वगैरह नहीं होते, तो वहां सिंपल फ्लेजिला बनता है फ्लेजिलिन प्रोटीन से। जबकि Protista में जो फ्लेजिला है उसमें nine plus two arrangement of the microtubules आपको देखने को मिलेगा साहब। इनकी सेल वॉल जो होती है वो सेलुलोज से बनती है, आर्मर्ड सेल वॉल, कवच युक्त। स्टोर्ड फूड इनका होता है स्टार्च। न्यूट्रिशन फोटोऑटोट्रॉप, क्लोरोफिल पिगमेंट पाए जाते हैं, chlorophyll A and C and xanthophylls, dianoxanthin, D dianoxanthin. Habitat की मैं बात करूं तो मेनली मेराइन होते हैं ये, लेकिन कुछ फ्रेश वाटर भी पाए जाते हैं। एग्जाम्पल में गोनवाइनोलिक्स और जिम्नोडीनियम। चलिए Dinoflagellates, Protista with flagella, mainly marine water में पाए जाते हैं, found on the surface of water. Phytoplankton लिखा है, लेकिन एक्चुअल में इनको फाइटोप्लैंक्टन नहीं, इनको फाइटोनेक्टोन्स कहा जाना चाहिए। नेक्टोन्स का मतलब होता है एक्टिव स्विमर, और इनके पास फ्लेजिला होता है और इसलिए ये एक्टिवली स्विम कर सकते हैं साहब, ठीक है ना। फिर फोटोसिंथेसिस, फोटोऑटोट्रॉप है, they appear yellow, green, brown, blue, depend on the pigment. Example Gonyaulax, Gymnodinium, Pyrocystis. Cell wall cellulose से बनती है साहब, प्लेट्स में डिवाइड होती है इसलिए इसको कहते हैं आर्मर्ड अलगी। दो हाफ्स में डिवाइड होती है, आर्मर्ड कवच युक्त। फ्लैजिला दो हैं, एक लॉन्जिट्यूडनली और एक ट्रांसवर्सली लाइज होता है बिटवीन द वॉल प्लेट्स। रही बात यूकैरियोटिक सेल है इसलिए डीएनए विद हिस्टोन प्रोटीन्स। अरे भाई रिशा, यहाँ पर यूट्यूब पर फुल कोर्स लेना पॉसिबल नहीं है और इसलिए हमने हमारा एक क्रैश कोर्स लॉन्च कर दिया है। 19 दिसंबर से प्रहार कोर्स हमारा शुरू हो रहा है, जो ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड दोनों में है। क्रेकर बड्डी आप आए हैं, आपका स्वागत है, बहुत बहुत धन्यवाद, है ना। और क्या है ना कि ये कहना बड़ा आसान हो जाता है दूर से, है ना। आप तो आए हैं, आज आए हैं, आज के बाद कभी आएंगे नहीं, ठीक है ना, इसके पहले कभी आए नहीं है, तो ये कहना बड़ा आसान हो जाता है आपके लिए। तो हम तो पहला, पहले, पहले की तरह पूरा डिटेल में ही पढ़ा रहे थे, लेकिन अब हमने हमारी स्ट्रेटजी को चेंज कर दिया है। यूट्यूब पर जो ये सक्षम कोर्स है तो इसको हम वन शॉट टाइप से ही लेंगे। इसमें हम वीक में 3 क्लास में लूँगा और 2 क्लासेज में जो है हम करेंगे, अ, शॉर्ट में चैप्टर का कंसेप्चुअल रिवीजन, और फिर एक लेक्चर में हम उसका ले लेंगे सीधा परख, ठीक है। चलिए, रोज़ आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आते रहिए। और चूंकि हमको बहुत तेज़ी से ये निपटाना है, इसलिए अगर हम इस तरीके से चलिए, बहुत अच्छी बात है, नहीं मुझे पता है, अच्छा देख लिया आपने, बहुत अच्छी बात है। तो आप इसको इसी तरीके से कंसेप्ट मैं आपको बता ही रहा हूँ, जो करेक्टर्स हैं वो करेक्टर्स थोड़ा सा आपको इस तरीके से ध्यान में रखने पड़ेंगे। डायरेक्ट प्रश्न आता है साहब, what is the stored food of the dinoflagellates? The stored food of dinoflagellates is starch. Gonyaulax को कहा जाता है रेड टाइड, क्यों? ये बहुत तेज़ी से मल्टीप्लाई हो रहा होता है और ऐसा लगता है जैसे तो कोई लहर आ रही है साहब। हाँ हाँ बिल्कुल मुझे पता है, मैं आपके भरोसे बाकी के <laughs> अच्छा <laughs> गजब, ऐसा थोड़ी होता है। <laughs> आप प्रहार आ जाइए, प्रहार में आ जाइए, प्रहार में आ जाइए, आपको प्रहार में पूरा बहुत अच्छे से हम पूरा करवा देंगे कोर्स। यहाँ जितना पॉसिबल है उतना हम करवा रहे हैं, ठीक है ना। कॉन्सेप्ट महत्वपूर्ण है और वो कॉन्सेप्ट हम आपको यहाँ बता ही रहे हैं। चलिए तो भाई साहब टाइम वेस्ट नहीं करते, मैं चाहता हूँ कि आज किंगडम Protista को निपटा दें और फिर कल हम Fungi को ले लेंगे तो हो जाएगा काम। और वैसे भी इसमें सिर्फ करेक्टर करेक्टर्स तो याद रखने हैं साहब, कोई नहीं, यही कर लो यार, यूट्यूब ही कर लो, कोई दिक्कत नहीं, पूरा ही यहाँ भी लगभग पूरा ही पूरा करा रहे हैं हम, ठीक है ना। चलिए आ जाइए इधर। तो जिम्नोडीनियम गाइन गाइन गोनमाइनोलिक्स और उसके साथ साथ ये एक टॉक्सिक भी सबस्टांस भी सिक्रीट कर रहे होते हैं साहब, जिसको सेक्सीटॉक्सिन कहा जाता है, और ये दूसरे जो मराइन organisms हैं उनको हार्म पहुंचा रहा होता है। इसको नाइट लाइफ या नाइट नाइट लाइट या फायर एल्गी भी कहा जाता है। ये समंदर में जुगनू की तरह चमक रहे होते हैं साहब, जिम्नोडीनियम गोनवानोलिक्स, ठीक है। फोटोसिंथेटिक पिगमेंट मैं बता दूं, Chrysophyta, Dinoflagellates, इन दोनों में photosynthetic pigment chlorophyll A, chlorophyll C, उसके अलावा जेंथोफिल, ठीक है। डाइनोफ्लेजेलेट में डाइनोजेंथिन, डी डाइनोजेंथिन, ये नाम याद रखिए। फिर आता है डिवीजन Chrysophyta. Chrysophyta की जब हम बात करते हैं, इसमें आते हैं डाइटम्स, डेस्मिट्स। डाइटम्स जो होते हैं वो आपको समंदर में मिलेंगे, ठीक है, जबकि डेस्मिट्स आपको फ्रेश वाटर में मिलेंगे। रही बात डेस्मिट्स को गोल्डन एल्गी भी कहा जाता है। ये फ्लेजिला नहीं होता तो पैसिवली स्विम कर रहे होते हैं साहब, ठीक है, फ्लेजिला नहीं होते इसलिए ये पैसिवली स्विम कर रहे होते हैं, और इसलिए इनको हम कहते हैं प्लैंकटॉन्स। Exam में प्रश्न आता है what are the chief producers of oceans, तो ओशियंस के जो चीफ प्रोड्यूसर्स हैं वो माने जाते हैं कौन, तो वो माने जाते हैं diatoms. Diatoms are the chief producers of oceans. हाँ, अरे भाई साहब बहुत अब कुछ ज़्यादा हो गया आपका ये, ठीक है, क्रैकर बडी कुछ ज़्यादा हो गया। और देखिए समय जो है उस समय के हिसाब से चलना चाहिए, रिवीजन करने का मौका मिलना चाहिए, हम आपको रिवीजन करने का मौका दे रहे हैं। अब इसको आप आगे ना बढ़ाएं तो ज़्यादा बेहतर है। आ जाइए। तो डाइटम्स जो है इनको कहा जाता है चीफ प्रोड्यूसर्स ऑफ ओशियंस। ये आपको अलग अलग शेप साइज में देखने को मिलेंगे, circular, rectangular, triangular, elongated, boat shape. Cell wall cellulose की बनी होती है, लेकिन खास बात होता है इनकी सेल वॉल में सिलिका पाया जाता है सब, ठीक है, और इसलिए इनकी सेल वॉल को कहा जाता है शेल या फ्रस्टूल।
और चूँकि सेल वॉल काफ़ी मजबूत होती है, जब ये डेथ हो जाती है तो इनका जो सेल वॉल है ये ऐसे कवर की तरह से आप नीचे समंदर के जो ज़मीन नीचे होता है उसके अंदर ये इकट्ठे हो जाते हैं और उससे एक अर्थ क्रिएट हो जाती है जिसको बोल देते हैं डाइटमेसियस अर्थ। क्या बोल देते हैं? डाइटमेसियस अर्थ। और वो बड़ा यूजफुल है, उसका कई जगहों पर इस्तेमाल होता है। मैं इसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की बात करूंगा। तो एक तो कहाँ पाए जा रहे हैं, ये हो गया सेल वॉल हो गया साहब, सेलुलोज की बनती है जिसमें सिलिका पाया जाता है जो डाइटमेसियस अर्थ या कैसल गुर क्रिएट कर रहा होता है। रही बात फोटोसिंथेसिस करते हैं, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट वही Dinoflagellates की तरह chlorophyll A, chlorophyll C and xanthophylls, ठीक है। फ्यूकोजेंथिन, स्टोर्ड फूड इनमें होता है ल्यूकोसिन या क्राइसोलेमिनेरिन एंड फैट्स। रही बात ये जो डाइटोमाइट है इसका इस्तेमाल होता है साउंड प्रूफिंग में, स्टोन पॉलिशिंग में, filtration of oil and syrup and also as the heat insulator in the steam boilers. अगर आपने गौर किया हो घर पे जैसे मार्बल रहता है तो घर पे मार्बल की घिसाई होती है ना, अगर आपने नोट किया हो तो वो मशीन से मार्बल को घिसते हैं तो उस मशीन के नीचे कुछ वो लगाते हैं पत्थर जैसा जो मार्बल को घिस रहा होता है, तो वो जो पत्थर होता है ना वो यही होता है, वो डाइटमेसियस अर्थ ही होता है साहब, कैसिल गुर या डाइटमेसियस अर्थ, ठीक है। उसके अलावा ये स्टोन पॉलिशिंग हो ही गया, साउंड प्रूफिंग में इसका इस्तेमाल किया जाता है, filtration of oil and syrups में इसका इस्तेमाल किया जाता है, हीट इंसुलेटर की तरह भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। फिर आता है साहब यूग्लिनोफाइटा या Euglenoids. तो जब हम Euglenoids की बात करते हैं, जैसे मैंने कहा यूग्लिनोइड जो है इसको बनाया गया है प्लांटी और एनिमिलिया से मिला करके। यूग्लिना जो था वो पहले एनिमिलिया में रखा हुआ था, कुछ मेंबर इसके ऐसे हैं जो प्लांटी में रखे हुए थे। मैं बता दूं आपको, जितने भी यूनिसेलुलर ग्रीन एल्गी, जितने भी यूनिसेलुलर ग्रीन एल्गी हैं, क्लोरेला हो गया, क्लेमाइडोमोनास हो गया, एस्टेबुलेरिया हो गया, ये सारे के सारे यूनिसेलुलर ग्रीन एल्गी इनको उठा करके रख दिया गया है किसमें, Euglenoids में, Protista में, और Protista में भी कहाँ, Euglenoids में। एग्जाम्पल एनसीईआरटी में एक ही दिया हुआ है, यूग्लिना। यूग्लिना की खास बात क्या है, तो यूग्लिना जो है ये दोनों तरह का मोड ऑफ न्यूट्रिशन दिखाता है। इटसेल्फ इंडिविजुअल यूग्लिना की बात कर रहा हूं मैं। दिन के समय जब सनलाइट होती है तो फोटोसिंथेसिस कर रहा होता है सब, ठीक है, और रात के समय जब सनलाइट नहीं होती तो एनिमल्स की तरह या प्रेडेटर की तरह काम कर रहा होता है साहब। रही बात फोटोसिंथेसिस कर रहा है तो हायर प्लांट्स की तरह, और पिगमेंट होते हैं इसमें chlorophyll A and chlorophyll B. देखिए बहुत मजेदार बात जो मैंने अभी कही आपसे कि जितने भी यूनिसेलुलर ग्रीन एल्गी थे उन सब यूनिसेलुलर ग्रीन एल्गी को उन सबको इन्होंने इस यूग्लिनोइड में रखा क्योंकि क्लोरोफिल बी जो पिगमेंट है वो करेक्टरिस्टिकली आपको देखने को मिलता है सिर्फ और सिर्फ किसमें, तो वो आपको देखने को मिलता है सिर्फ और सिर्फ या तो ग्रीन एल्गी में या हायर प्लांट्स में और या फिर Euglenoids में। और इसलिए जो भी यूनिसेलुलर ग्रीन एल्गी थे वो सब रख दिए गए हैं इस Euglenoids में। यूनिसेलुलर है, सेल वॉल जैसे मैंने कहा कि कुछ में पाई जाती है कुछ में नहीं पाई जाती है। अब जैसे यूग्लिना की बात करें तो यूग्लिना में सेल वॉल नहीं होती, लेकिन जो क्लोरेला वगैरह है, क्लेमाइडोमोनास वगैरह है तो उनमें सेल वॉल होती है सब, ठीक है। सेल मेम्ब्रेन होती है और सेल मेम्ब्रेन जो होती है उसको कवर किए रहता है सब पेलिकल, जो बनता है किससे, प्रोटीन से। दो फ्लैजिला इसमें होते हैं, जैसे मैंने कहा फ्लैजिलेटेड होते हैं, एक होता है फंक्शनल, एक होता है नॉन फंक्शनल। रही बात इनमें कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल पाई जाती है जो ऑस्मो रेगुलेशन कर रही होती है। इनका स्टोर्ड फूड होता है paramylum and fat, paramylum and fat, ये इनमें स्टोर्ड फूड होता है। Euglenoids के बाद आते हैं सब Slimemolds, और Slimemolds की जब हम बात करते हैं तो एनसीईआरटी में एक ही एग्जांपल दिया है स्लाइम मोल्ड का, वो है फाइसेरम। स्लाइम मोल्ड भी बहुत मज़ेदार हैं, ये Fungi से उठा करके यहाँ रख दिए गए हैं। इनको फाल्स Fungi भी कहा जाता है। ये दो शब्द कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, एक तो फाल्स Fungi और एक Fungi इम्परफेक्टाई। तो एक चीज़ याद रखिए, फाल्स Fungi कौन है? Slimemolds हैं जो आते हैं Protista में, और Fungi इम्परफेक्टाई ये रखा गया है Fungi में Deuteromycetes को कहा गया है, ठीक है। और दोनों में बहुत अंतर है। रही बात इसको फाल्स Fungi क्यों कहते हैं? फाल्स Fungi इसलिए कहते हैं साहब क्योंकि इसमें सेल वॉल नहीं होती। Fungi का करेक्टर है कि Fungi में सेल वॉल पाई जाती है, स्लाइम मोल्ड में सेल वॉल नहीं पाई जाती, और इसलिए इसको फाल्स Fungi कहा जाता है। Fungi क्यों? क्योंकि Fungi की तरह ही ये, अ, जो है सेप्रोफाइट होते हैं और, अ, जो है डेड ऑर्गेनिक मैटर को ये फीड कर रहे होते हैं, ठीक है ना। फोटोसिंथेसिस ये करते नहीं हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि ये सेप्रोट्रोप है, feeds and found on the dead twigs, leaves, engulf the food of, uh, uh, dead organic matter, ठीक है ना। अंडर सुटेबल कंडीशन ये बहुत लंबा एग्रीगेशंस बना लेते हैं जिसको प्लाज्मोडियम कह देते हैं, जो लंबे उसमें फैल जाता है। आ, खास बात यह है कि इसमें स्पोर प्रोड्यूस होते हैं साहब, इसमें स्पोरेंजिया बनते हैं और स्पोरेंजिया में जो है वो स्पोर प्रोड्यूस होता है और स्पोर में सेल वॉल होती है। स्लाइम मोल्ड में सेल वॉल नहीं होती, लेकिन Slimemolds जो स्पोर प्रोड्यूस करते हैं उनमें सेल वॉल पाई जाती है। ये बहुत खास बात है साहब, ठीक है ना। उनमें ट्रू सेल वॉल पाई जाती है। And the spores are extremely resistant and survive for many years under the adverse condition. और ये विंड से डिस्पर्स हो जाते हैं और फिर जर्मिनेट होकर के वापस से नया प्लांट बना लेते हैं साहब। और फिर आता है इसमें प्रोटोजोन्स। तो जब हम प्रोटोजोन्स की बात करते हैं, मैंने बताया आपको कोई फ्लैजिला नहीं होता, एनिमल में था ये पहले, इसको उठा करके fivekingdom system of classification में Protista में रख दिया। इनमें सेल वॉल नहीं पाई जाती, इनमें फ्लैजिला, फ्लैजिला पाया जाता है, सेल वॉल नहीं पाई जाती। एनिमल की तरह जो है कीमोहेटरोट्रोप होते हैं बाय न्यूट्रिशन। चार तरह के ये हैं अमीबॉइड प्रोटोजोन्स, तो अमीबॉइड प्रोटोजोन्स में आ जाते हैं एंटअमीबा एंड अमीबा। फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स में आ जाते हैं ट्राइपेनोसोमा जो करता है स्लीपिंग सिकनेस। सीलिएटेड प्रोटोजोन्स में आ जाते हैं पैरामीशियम और स्पोरोजोन प्रोटोजोन्स में आ जाते हैं प्लाज्मोडियम। तो ये है साहब जो है प्रोटोजोआ और ये हो गया साहब किंगडम Protista. और अब मैं बात करूंगा थोड़ा सा किंगडम Fungi का। देखिए साहब, किंगडम Fungi की जब हम बात करते हैं तो पहली बात तो Fungi आपको हर जगह देखने को मिलती है। हर जगह देखने को मिलती है मतलब आपके घर में Fungi है, बाहर इन्वायरमेंट में Fungi है, हवा में Fungi है, सब जगह आपको Fungi देखने को मिलती है। टेक्सोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो चार क्लासें हैं Fungi की। इसमें आता है Phycomycetes जिसको कहा जाता है लोअर Fungi, Ascomycetes जिसको कहा जाता है द सेक Fungi, Basidiomycetes जिसको कहा जाता है the club fungi, and Deuteromycetes जिसको कहा जाता है Fungi इम्परफेक्टाई। ये चार है, ठीक है। Phycomycetes, Ascomycetes, Basidiomycetes और Deuteromycetes. Fungi की जो बॉडी होती है उसको कहा जाता है माइसीलियम। माइसीलियम बनता है किससे? हाइपा से। थोड़ा सा फंगस बॉडी की मैं बात करूं, Fungi आप जानते हैं मल्टी सेलुलर होती है। इंडिविजुअल सेल को कहा जाता है हाइपी, ठीक है। अब ये एक से ज़्यादा हाइपी हो गए तो इसको कहेंगे प्लूरल में हाइफा, और साहब इसी को कहते हैं माइसीलियम। Fungi में जो माइसीलियम है आपको मिलेगा septate and branched. Majority of fungi में ये देखिए आप यहां पर ये सेप्टा है, ये सेप्टा है, तो इसको हम कैसा कहेंगे? Septate and branched. और आपको ये मिलेगा Ascomycetes में, Basidiomycetes में, Deuteromycetes में। लेकिन आपको असेप्टेट सिनोसिटिक ब्रांच। यहां देखिए ये जो माइसीलियम आप देख रहे हैं इसमें सेप्टा नहीं है, ये चैम्बर नहीं है इसमें, ठीक है। इसको कहते हैं असेप्टेट, ब्रांच्ड है, ब्रांच्ड। सीनोसिटिक, अगर मान लीजिए सेप्टा नहीं है तो इसका न्यूक्लियस, इसका न्यूक्लियस, इसका न्यूक्लियस सब एक साथ आ गया ना, तो मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन होगी, इसको बोलते हैं सीनोसिटिक। और ये आपको देखने को मिलेगा, ऐसा माइसीलियम आपको देखने को मिलेगा Phycomycetes में, Phycomycetes में। तो Phycomycetes का जो माइसीलियम होता है वो कैसा होता है? वो होता है असेप्टेट, ब्रांच्ड एंड सीनोसिटिक। ये तो फंगल बॉडी की बात हो गई। रही बात, जब मैं Fungi की बात करता हूं तो ये एक यूनिक किंगडम है। इसकी मॉर्फोलॉजी में, हैबिटेट में बहुत डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। जैसे मैंने कहा कि मॉइस्ट ब्रेड पर आपको मिलेंगे, रोटन फ्रूट्स पर Fungi मिल जाएंगे, है ना। मशरूम जो हम खा रहे हैं वो भी Fungi है, टोड स्टूल जो होता है वो भी Fungi है। अगर मैं Fungi में न्यूट्रिशन की बात करूँ तो Fungi में आपको न्यूट्रिशन मिलेगा या तो सेप्रोफिटिक या parasitic. Nutritionally chemoheterotroph, either they are saprophytic feeding on the dead organic matter और, और they are parasitic, तो किसी में वो बीमारी कर रहे होंगे, लिविंग ऑर्गेनिज्म को फीड वो कर रहे होंगे साहब, ठीक है। पैरासिटिक जो होती है they obtain food from the living organism. कुछ Fungi जो होती है वो सिम्बायोटिक कंडीशन में भी आपको देखने को मिलती है। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है Mycorrhiza. आप जानते हैं mycorrhiza is the association of the, uh, algae with the mycelium of fungi. तो एल्गी और Fungi का जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन है उसको कहा जाता है माइसीलियम, और सॉरी Mycorrhiza. और अरे यार मैं वो तो लाइकेन है, sorry lichen, lichen sorry, symbiotic association between algae and fungi is lichen, and mycorrhiza symbiotic association of the fungi with the roots of higher plants, that is called as mycorrhiza. और बहुत काम के हैं। फंगल बॉडी जैसे मैंने कहा माइसीलियम होती है। फंगल सेल वॉल किससे बनती है? तो काइटिन से बनती है। Fungi में स्टोर्ड फूड क्या होता है? तो एनिमल्स की तरह ग्लाइकोजन एंड ऑयल्स। कई सारी डिजीजेज Fungi की वजह से होती हैं, like orange rot of rot disease हो गया, वाइट स्पॉट ऑफ मस्टर्ड हो गया, वीट का रस्ट हो गया, ये सब जो बीमारियां हैं ये Fungi की वजह से देखने को मिलती है। एनसीईआरटी में ये तीन डायग्राम दिए हुए हैं, म्यूकोर, ये एस्परजिलस और ये एगेरिकस। ये जो हम खाते हैं मशरूम, ये Basidiomycetes को बिलोंग करता है एगेरिकस, ठीक है। ये म्यूकोर है और ये एस्परजिलस है। बाकी की चर्चा समय समाप्ति की घोषणा हो गई है, हम कल करेंगे, कल इसको निपटा देंगे और उसके बाद फिर मंडे के दिन हम ले लेंगे इसका परख।
ठीक है, देखिए अगर आप सिंसियर हैं तो आपके लिए भाई यहाँ मैं कोशिश तो वही कर रहा हूँ ना पूरा का पूरा बताने की, थोड़ा सा स्पीड तेज रहेगी। अगर आप सिंसियर हैं तो इसका आपको मैं बता रहा हूँ बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि देखिए आप सब लोग पढ़ रहे हैं, कहीं ना कहीं आप इन सब चीज़ों को पढ़ चुके हैं, यहाँ इस बहाने आपका रिवीजन हो जाएगा। और फिर भी अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर लीजिए हमारा क्रैश कोर्स, एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की कीमत है उसकी, ऑनलाइन हमारी ऐप पर अवेलेबल है, Beyond Equation ऐप डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ आपको मिल जाएगा। उन्नीस दिसंबर से शुरू हो रहा है, ऑनलाइन ऑफलाइन मोड दोनों में शुरू हो रहा है। उसके साथ साथ हमारी एक टेस्ट सीरीज भी है जो ओनली फाइव ज़ीरो वन की है और वो सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन मोड में है, जहाँ आपको मिलते हैं सोलह मेजर टेस्ट। ठीक है, तो हम ये करेंगे, हफ्ते में तीन दिन क्लास लेंगे। और मैं चाहता हूँ कि जैसे इस हफ्ते में हम, हमने आज ले लिया, ये हमने रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर निपटाया, अब आज ये ले लिया, कल इसको निपटा देंगे और मंडे को इसकी परख ले लेंगे। ठीक है, तो आपके पास जैसे आज और कल में हमने निपटा दिया, आपको पर्याप्त समय मिल गया। संडे के दिन आप इसको अच्छे से पढ़ डालिए, डिटेल में पढ़ डालिए, कोई डाउट है पूछ डालिए, और फिर हम इसकी परख ले लेंगे। परख के माध्यम से वैसे कंसेप्ट चेक हो जाता है कि आपको ठीक से आता है कि नहीं आता है, है ना। फिर उसके बाद ऐसे ही हम नेक्स्ट वीक में जो है कोई एक और चैप्टर उठा लेंगे और उसका हम इस तरीके से कर लेंगे। ठीक है, तो जहाँ चाह वहाँ रहा। अगर आप चाहते हैं कि आपको इसका बेनिफिट हो तो मैं उसका तरीका बता रहा हूँ। रही बात, हम पढ़ा सारा ही रहे हैं। ठीक है, चलिए तो आज के लिए इतना ही बच्चों, बहुत बहुत धन्यवाद।